पेपर की बातें पेपर डरावनी बातें इनको एक सहस बनाया मावला क्लासिस ने बहुत सारी अनलिसिस करके रखी हैं आप लोग एप्रिसेट कर रहे हैं आज एक निया टॉपिक जिससे आप बहुत दरते हैं लॉग अर्तिम लॉग से जैसी लॉग की बात आती है तो सब मैं देखता हूँ इस्टुडेंट्स एक पता नहीं अजीव सा हो जाता है मेरा जो एक दम एक्स्प्रेशन से वैसे ही रियल में वैसे मैं देखता हूँ लॉग के बारे में जेनु का 2004 का लॉग अर्थम का टॉपिक उसमें कुछ कुछ कुछन होगे इंपॉर्टेंट होगे पूरा-पूरा सेशन आप देखिए कुछन से चार हो या पांच या तीन हो यह मैटर नहीं करते है मैटर करते है कि उससे आपको टेच मिलता है एक फीलिंग आती है हमें किस तरीके कुछन करने है तो जो भी अनलिसे सा रहे हैं आप जरूरे देखें, जरूर ध्यान रखें कि जब भी आप कोई question करेंगे, पढ़ते हैं, तो पढ़ने का तरीका होता है, अगर आप ने देखा है कि इस तरीके question आता है, तो जब भी पढ़ेंगे तो उस तरीके content ढूनेंगे, तो analysis एक बार जरूर देखा करेंगे, last तक कि questions कि क्या variety किया है, फिर उसके बाद आप पढ़ें, तो आपको उसी तरीके से question पढ़ने हो, तो चलिए JNU का, पहला question log अर्थम का, देखते हैं, given that log of x square y square base 10, value 6 दी गई है, log of x upon y base 10, 2 दी आगया है, दो expressions दी गई है, log item में दी गई है, तो आपको simple जैसे कहा ही, देखा है, x of y, x of y निकालने होंगे, options सामने हैं आपके, कौन सा options, answer बनेगा, और किस तरीके से answer आएगा, मुझे लगता है, बहुत ही easy होगा, हो सकता कि आपको लगे tough ह है, बट ऐसा है नहीं, next step में देखते हैं, बात एताय होगी, easy है या tough है, एक method देखते हैं, common सा मतलब, जो सब लोग apply करें, उसके बाद shortcut भी देखेंगे, देखेंगे, यहाँ पर property हमने सीधे लिख दी है, जो property अब log की लगेगी, सीधे सीधे अब लगी हुई, property बिलकुल debtor याद होनी चाहिए, इस property को हमने use किया, यहां तर ले आए, प्लियुकी तर ले आ है, च्रफ नहीं है, बार देख सकते हैं, इस property को भी, देखो यहाली expression यहाँ Solve किया है, यहाली expression याda solve किया, अब हमने a गी, देखो इसले माल लिया, कि इसको a माल लिया, इसको a गी माल दो एक्स्प्रेशन ए प्लस भीवार थी, ए माइस भीवार थी, फटापट सॉल्व किया, 5 बाइ 2 और 1 बाइ 2, समरेगे ना, अब लॉग आप X बेस थे हैं, 5 बाइ 2, एंटी लॉग ले गाए, पावर 5 बाइ 2 है, पावर 4 करेंगे, 10 की बाइ 4 आएगा, उसका रूट ले ले method, shortcut कहते हैं, shortcut कहते हैं, जहां से time बचे, वो shortcut ही कह सकते हैं, तो सीधा-सीधा हमने यहां लिया, पावर 2, देखिए, यह सारी property वहाँ पे लिख चुके है, एंटी लॉग लेके यह आ गया, और यहां पर भी एंटी लॉग लेके यह आ गया, दोनों को क्या गया है, multiply कर दिय देखिए, एकस स्कार बरावर 10 की पावर 5, तो x बरावर 10 की पावर 5 बाई 2, अब वो explain कर चुके है, हंडे रूट 10 बनेगा, अब x आ गया, तो y भी निकाल लेंगे, हंडे रूट 10 कहां बन रहा है, ठीक है, इधर बन रहा है, इधर बन रहा है, ठीक, हमारा x की बाई लू पावर को हमने आगे ले आए, जो पहली प्रोपर्टी लगाई, इस पावर से काट दिया, तीन आ गया, एंटी लॉग मतलब कहने का मतलब होता है, यह इसकी पावर है, तो 10 की पावर 3 x y, ऐसे यहां पे एंटी लॉग भी है, 10 की पावर 2 होगे, x into y, अब दोनों को मल्टि इचले स्टेप में हमने इतना तो कैल्कुलेट कराया कि 100 रूट 10 बनेगा, ठीक है, अब इसको कहीं पर भी रख दीजे, जैसे x y वरावर 10 की पावर 3 है, x की वैलू यहां रख दीजे, तो y वरावर 10 की पावर 3 अपन 10 की पावर 5 बाइ 2, अब इसको कैल्कुलेट करेंगे 3 माइनस 5 बाइ 2, तो 6 में से 5 गया, 1 बाइ 2, रूट 10, x बाइ आ गया, यह था कि बहुत ज़दा संजट में नहीं पड़े, एक बार आसानी से आंसर क्लियर हुआ, ठीक, देख लो बाइ, कुश्चन देख लो, लाग अर्तम का कुश्चन है, बहुत टफ रहता है, ऐसा कु पगड़ते हैं, और लॉग एक ऐसा, उनको मिल गया है, बच्चा पता नहीं क्यों अनकफर टेलर, तो मैं बार बहुत बोलना हो कि, जेन्वी के एक्जाम, निंसेट के एक्जाम को आप निकालना है, ऐसे एक्जाम निकालना है, तो लॉग से आप दोस्ती करिए, दोस्ती, देखते हैं, आगे वाले स्टेप में कि इतना टफ है, कि इतना असान है, तो यह सलूशन आपके लिए तयार है, बस लास्ट पाले स्टेप पर हम लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे, बाकी स्टेप कॉमन है, लास्ट प्लुल आप मत माने कि यह वाला कैसे डिसाइड हो गया तो लास्ट पने रहे हैं, इस चीज को जरूँ ध्यान देंगे, पहले एक बार आपके सामने एक्स्प्लेन करते हैं, देखें यह कुश्चन को हमने प्रॉपर्ट लगा दी, अभी बताई गे थी लॉग M प्लस लॉग N, लॉग M N हो जाती है, मल्टिप्लाई हो गया, 8 है, लॉग 4 है, और लॉग 2 है, देखें आपको लॉग 8 लग रहा होगा, लॉग 4 लग रहा होगा, लॉग 2 लग रहा है, त्यों ऐसा है, मगर हम देखते कैसे है, 2 की पावर, मिरी बात ध्यान देना, 2 की पावर ऐसा क्या करें कि 8 आ जाए, तो 2 की पावर ऐसा क्या करें, पहुद बड़ी बात नहीं, 3, simple है भाई, 2 की पावर 3 करने पर क्या आया गया, 8, लॉक 8 बेस 2 कितना होता है, 3, अब आपको समझेगे हो कि यहाँ पर 2 कर दें, तो 2 की पावर क्या करें, तो 2 की पावर 2 कर दें, अगर इसको यहाँ 4 कर दें, तो 1 कर दें, समझाए बात की नहीं भाई, आगई, पर 2 की पावर क्या कर दें, 1 कर दें, तो सारी बात समझ गया हो ना, तो इसकी यह पावर पर यही होता है, तो यह लिखा गया, तो बड़ी बात नहीं है, ऐसा होता ही है, साल्व कर दिया, फैक्टर देखे, आपके सामने है, या आप कर लें, प्लीज, और फैक्टराइज करके, आंसर निकाला, माइनस 1 और 5, बस यहीं खत्रा है, इतना आप देख लें, इतना कॉमन बात है, क्वाडिटिक को साल्व करना, कॉमन सी बात हो गई, अब अनकॉमन बात कौन सी होने वाली, माइनस 1 और 5 देखा, ओप्शन में, माइनस 1 भी है, 5 भी है, माइनस 1 और 5 भी है, यह 3 और 5 के मतलब कुछ नहीं लिया गया, तो अब यहां डिसाइड करना है क्या लेना और क्या नहीं लेना, यह important है कि अभी हमें quadratic से solution निकालें अब फिट किसमें करने लॉग में तो लॉग में अब यह जरूर एक बास satisfied कर आके जरूर देख लें कि यह चीज रखने पर positive बननी चाहिए यह चीज तो इतना जरूर केरफूल हैं तो minus 1 रखा देखिए तो minus 1 रखा है 3 plus 1 और 1 plus 1 positive आगया ओके हो गया यह यह ओके हो गया बाई अब 5 रखेंगे देखो 3 minus 5 ध्यान देते रहें 1 minus 5 यह negative अब यहाँ भी negative का multiply negative होता है यह बी ओके हो गया बाई दोनों के हो गया इसका मतलब कौन सा option C सबसे important point था अच्छा लगा तो comment जुरू करेंगे आगे बढ़ते हैं next question पर बाई यह question देखता है मतलब मज़ा आ जागा यह question बहुत ही बताब मुझे बहुत ज़्यादा परप्रेशन करता था बहुत चलगता था अगर आपको नहीं आता हो ना समझे लोग ऐसे question के पीछे तो जेनी वाले पड़े रहते है निमसेट में बहुत आता है यह बढ़ा कौन सा इसमें अब lock पहले lock तो समझ नहीं आता है फिर कौन सा बढ़ा है really tough है but हम लोग solution देखेंगे यह solution ऐसे सारे questions को confusion को दूर करेगा real में आगे वाले step को अगर आप नहीं वाला question देख लिया आज तो मुझे नहीं पता कि और लोग भी solution दिये होंगे but मुझे लगता है कि मेरी इस इस पहले method से आप solution को identify हमेशा कर लेंगे चलिए द दिया था कि लॉग आफ 5 बेस 3 का मतलब है कि 3 की पावर यह करने पर 3 की पावर x करने पर क्या आया 5 ऐसे यहां पर भी आपको जान गया होंगे 17 की पावर y करने पर क्या आया 25 अगर ऐसा नहीं सो जा रहा तो पहले वाले question पर चले आए बताया है इस बात को ध्यान दिया है कि लॉग आफ 8 बेस 2 का मतलब है कि 2 की पावर क्या करें कि 8 आजाए 2 की पावर क्या करें 3 करें 8 आजाएगा समझाएगा थी नहीं इतना हमने लिख लिया अब देखें यहां से हम लोग करने क्या वाले है 3 की पावर अगर हम 1 रखते हैं यहां पर दिखाया है 3 की पावर 1 रखने पर 3 आ गया और 3 की पावर 2 रखने पर 9 आया ठीक है 1 रखने पर 3 आया और 2 रखने पर 9 यानि कि 9 से 5 से बाहर हो गया ठीक है यानि कि 1 और 2 के बीच में ही कोई ऐसी value x की रखी जाए 1 और 2 के 1 रखने पर 3 आ गया और 2 रखने पर 9 आ गया तो 5 आने के लिए क्या है 1 और 2 के बीच में ही रखी जाए तो x की value क्या होगी 1 और 2 के बीच में अभी एक बात और दो भी देख थोड़ा सा इत्मना रखें, अब 17 की पावर 1 रखने पर, मतलब Y की वेलू 1 रखने पर 17 आया, और 17 की पावर 2 रखने पर 289 आ गया, यानि कि हमें चाहिए कहतना था 25, और 2 रखने पर क्या आ गया, 289, यानि एक का डिफरेंस यहां किया, तो यह 9 पहुंचा, इसमें एक का ड थोड़ा चेंज करने, Y का कमरीजन थोड़ा कमा रहा है, तो 17 की पावर Y में, 25 बनाने की बहुत ही थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, 1 से थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, अच्छे की पावर X में, थोड़ा ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, तो X की वैलू ज्यादा आपर यहां पहुंच जाएगा ठीक और ये इसकी कम्रीद थोड़ा जयादा बढाने पढ़ेगा दो करने पर 9 पहुंच रहे तो 5 करने पहुंचने के लिए इसके कम्रीद धुरव जादा बढ़ाने तो x कहां बढ़ गया x बढ़ा है किसे y की x value बढ़ी है y से समझ हो फुली समझ में आ गया होगा ठीक है ध्यान दें उस स्टेप को कुछ छोटा सा स्टेप है बहुत ज़दा कुश्टेंस ऐसे आते हैं आगे वाले वीडियो में लोग देखेंगे कोई नया टॉपिक कंसीडर करेंगे लागर्थम के 2004 में तीन कुश्टेंस थे तीनों इ आता है कोई सेलूइशन आपको किसी भी समस्या किसी भी तरीके समस्या में आप बने हुए हैं लग रहा है कि कोई प्रॉब्म है सलूइशन सहीए मावला क्लासिस आपका हमेशा साथ देगी हमेशा प्रयास करेगी थेंक यू झाल झाल झाल